जय हिंद मित्रों, कैसे हैं? चलिए, भारत का geography जो है, indian geography का mcq के माध्यम से जो सीरीज चल रही थी, इंट्रोडक्शन का जो क्लास चल रहा था, भारत का समान परिचय का, उसका ये लास्ट पार्ट है। ये इंट्रोडक्शन इसके बाद समाप्त हो जाएगा। इसके बाद जो भी टॉपिक है, नदियाँ, पहाड़, पर्वत श्रृंखला, जो भी indian geography का महेश कुमार बर्नवाल जी के बुक में जो ये कॉपी मतलब ये टॉपिक दिया हुआ, मैं उस पर चर्चा करूंगा आगे। आज ये पचास साठ क्वेश्चन का ये लास्ट सीरीज है, भाग तीन, भारत का समान परिचय का, इसको समाप्त कर लेते हैं। इसके बाद जब नेक्स्ट वीडियो आएगी indian geography का तो मैं अगले चैप्टर लेके आऊँगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं क्लास। आइए, सियाचिन ग्लेशियर क्षेत्र के ऊपर किनके मध्य झगड़ा है? जो सियाचिन ग्लेशियर है किन किन देशों के बीच इसमें का झगड़ा है, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पहले आप ऑप्शन देख लीजिए, भारत पाकिस्तान, भारत चीन, भारत नेपाल, चीन और नेपाल। तो इसका क्या राइट आंसर हो जाएगा? सियाचिन ग्लेशियर किसके साथ झगड़ा है भारत का? भारत और पाकिस्तान के साथ। आप कभी लड़ाई भी इसका सियाचिन पर अधिकार के बारे में सुने होंगे कि सियाचिन पर अधिकार भारत किया था। देखिए क्वेश्चन नंबर दो है, सियाचिन ग्लेशियर भारत के किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, लद्दाख। देखिए आप थोड़ा सा ध्यान लगाइए क्वेश्चन, आप मैप पर देखिए कि लद्दाख में है या जम्मू कश्मीर में है या हिमाचल प्रदेश में या उत्तर प्रदेश में। तो सियाचिन ग्लेशियर जब जम्मू कश्मीर का बंटवारा नहीं हुआ था तो जम्मू कश्मीर में था, जब बंटवारा हो गया तो ये कहाँ चल गया है? लद्दाख का भाग हो गया, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? लद्दाख हो जाएगा। ये चलते हैं, निम्नलिखित में भारत का सुदूर दक्षिणी भौगोलिक इकाई कौन सी है? कन्याकुमारी, रामेश्वर, लक्षद्वीप, निकोबार, निकोबार द्वीप समूह। तो देखिए इसका सुदूर दक्षिणी भौगोलिक इकाई कौन सी है? इसका आपका निकोबार द्वीप समूह के आसपास का क्षेत्र जो है कहलाता है इंदिरा पॉइंट, वही इसका राइट आंसर हो जाएगा। इंदिरा पॉइंट जो है निकोबार द्वीप समूह में है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सबसे दक्षिणी बिंदु कहाँ है? निकोबार द्वीप समूह में, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा निकोबार द्वीप समूह, ठीक है। इंदिरा पॉइंट, निकोबार द्वीप समूह। भारत मुख्य भूमि का दक्षिणी नोक कौन है? मुख्य भूमि का यह पूछ रहा था, वो टोटल का पूछ रहा था, टोटल भारत के बारे में बात कर रहा था। ये सिर्फ मुख्य भूमि, मुख्य भूमि का मतलब आप समझते होंगे कि जो भी भारत का स्थल खंड का है, ठीक है। तो इसका सबसे दक्षिणी नोक कौन है? केप कोमोरिन, कैलीमेर बिंदु, इंदिरा पॉइंट, त्रिवेंद्रम का कोवलम। तो इसका राइट आंसर केप कोमोरिन जो कि कन्याकुमारी में है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, भारत के निम्नलिखित राज्यों में उन्हें पहचान करिए जहां से कर्क रेखा गुजरती है और उन्हें पूर्व से पश्चिम के क्रम में लगाइए। पूर्व से पश्चिम के क्रम में आप इसको सजाना है कि पूर्व से पश्चिम मतलब आप इधर से बढ़ना है, त्रि क्या है मिजोरम तरफ से आना है गुजरात तरफ, ठीक है। आप ध्यान रखिए उधर से चलिए पूरब से पश्चिम को क्रम में सजाइए, क्रम में कई बार क्रम में सजाने वाला क्वेश्चन पूछ देता है, ठीक है, इसलिए मैं क्रम में सजाने के लिए दे दिया। तो आप देखिए कि ऑप्शन के अनुसार आप देख लीजिए कि ए बी सी डी में कौन सा पूरब से पश्चिम कौन आएगा। तो पहले देखिए सबसे पूरब में, सबसे पूरब में जो कर्क रेखा पर स्थित है वो कौन सा है, वो देखिए सबसे पूरब में वो मिजोरम है। आपको हम कहीं ले चलते हैं, अब मैप में आप वहीं से पहले समझ लीजिए एक बार, एक मैप हम ले चलते हैं आपको पूरब से पश्चिम की ओर। देखिए कर्क रेखा पर से आप देख लीजिए इसको, यह देखिए पहले मिजोरम, उसके बाद त्रिपुरा, अब पूरब से पश्चिम जा रहा है, ठीक है, अब उसके बाद पश्चिम बंगाल, फिर झारखंड, फिर छत्तीसगढ़, फिर मध्य प्रदेश, फिर राजस्थान, फिर गुजरात। ये पूरब से पश्चिम का क्रम है कर्क रेखा का, ठीक है। ये आठ राज्य से गुजरती है, ये पूरब से पश्चिम का क्रम है, एक बार आप देख लीजिए। तो जो जो पहले आएगा उस हिसाब से उसका आंसर हो जाएगा, आप ऑप्शन के अनुसार देख लीजिए इसमें। चलिए देखिए, तो इसमें पहले कौन सा, इसमें ऑप्शन के अनुसार पहले कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन के अनुसार इसमें तो हो जाएगा पहले, देख लीजिए आप, इसमें कौन सा है, देख लीजिए बंगाल भी दिया हुआ है, तो पहले तो यहाँ बंगाल है, तो यहाँ दो से चलते हैं, दो होगा पहले, और उसके बाद बंगाल के बाद अगर आ जाएगा तो झारखंड आ जाएगा, दो के बाद चार, फिर छत्तीसगढ़ सात। देखिए दो चार सात कौन ऑप्शन में मिल रहा है, तो बी में मिल रहा है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, पटकाई की पहाड़ियाँ भारत के से को अलग करती है। पटकाई बूम पहाड़ी आप सुने होंगे कि भारत को किस देश से अलग करती है, चीन से, म्यांमार से, पाकिस्तान से, बांग्लादेश से। तो अब पटकाई की पहाड़ी आप देखे होंगे कि कहाँ है, ये पूर्वोत्तर भारत से जो है म्यांमार का एक सीमा बनाता है पूरे पूर्वोत्तर भारत से, तो ये म्यांमार से अलग करती है। एक बार देख लीजिए, देखिए ये क्षेत्र जो है ये पूर्वोत्तर भारत का मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश, ये क्षेत्र के बाद का जो इधर का क्षेत्र है, ये क्षेत्र जहाँ कर्क रेखा लिखा हुआ ये क्षेत्र जो क्या है पटकाई बूम का क्षेत्र है, इधर म्यांमार है, तो पूरे में, ठीक है। पटकाई पहाड़ी लंबे से यहाँ से बनाया हुआ है, तो आपका ये राइट आंसर क्या हो जाएगा, म्यांमार से अलग करती है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, राज्य समूह जिनमें मणिपुर की सीमा लगी हुई है, मणिपुर किस किस से लगा हुआ है, आप देख लीजिए एक बार, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा, नागालैंड, मिजोरम, मेघालय, नागालैंड, असम, मिजोरम, नागालैंड, मेघालय एवं त्रिपुरा। तो आप देख लीजिए मणिपुर, एक बार आप देखिए मैप पर पहले चलिए, अब देखिए ये रहा आपका मणिपुर। अब देख लीजिए कि मणिपुर किस किस से लग रहा है, एक नागालैंड से लग रहा है, दूसरा ये देखिए असम जो यहाँ तक लगा हुआ है तो असम से लग रहा है, मिजोरम से लग रहा है, त्रिपुरा से लग रहा है, तो ये मेघालय से नहीं लग रहा है, ठीक है। तो जो ऑप्शन के अनुसार है उसको आप मान लीजिए, तो ये मेघालय किस में नहीं है, जो राइट आंसर हो जाएगा। देखिए एक में मेघालय है, इसमें भी मेघालय है, लास्ट में यानी इस तीन में मेघालय नहीं है, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। अब आइए, भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा का निर्धारण किसने किया था? लॉर्ड माउंटबेटन ने, सर सिरिल जॉन रेडक्लिफ ने, सर स्टेफोर्ड रेडक्लिफ ने, लॉरेंस ने। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? रेडक्लिफ हो जाएगा, जॉन सिरिल जॉन रेडक्लिफ, ठीक है। इसने भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा का निर्धारण किया था।
नेक्स्ट चलते हैं। निम्नलिखित राज्यों में कौन सा राज्य तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा है? देखिए मिजोरम, मेघालय, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा। तो आपको मैं एक बार फिर से मैं पर ले चलता हूँ आप समझने के लिए। देखिए ये जो क्षेत्र है, जो त्रिपुरा का क्षेत्र है, ये पूरा बांग्लादेश, ये जो दिख रहा है आपको, ये जो एरिया जो दिख रहा है बांग्लादेश, पूरा एरिया, पूरा बांग्लादेश का एरिया यहाँ से लेके यहाँ तक, ये पूरा बांग्लादेश का एरिया, यहाँ तक बांग्लादेश का एरिया, ठीक है। तो इसमें जो अंदर घुसा हुआ बांग्लादेश है, ये त्रिपुरा का तीन ओर बांग्लादेश है, बीच में त्रिपुरा है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बांग्लादेश, ठीक है, त्रिपुरा, ठीक है, तीन तरफ बांग्लादेश से घिरा हुआ है त्रिपुरा। चलिए है डुरंड लाइन निम्नलिखित में से दो देशों के बीच का सीमा रेखा है, भारत पाकिस्तान का, पाकिस्तान अफगानिस्तान का, भारत चीन का, संयुक्त राज्य अमेरिका और मैक्सिको का। देखिए डुरंड लाइन जो है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच का सीमा निर्धारण करता है, और इसका भारत के साथ पहले हुआ था, लेकिन पाकिस्तान जिसमें नहीं था भारत और अफगानिस्तान के बीच सीमा निर्धारण करता था। लेकिन अभी भी डुरंड लाइन है जो कि भारत और अफगानिस्तान के बीच सीमा निर्धारण करता है, सिर्फ 106 किलोमीटर की बाउंड्री बच गई है, वो भी डुरंड लाइन ही है, ठीक है। भारत अगर ऑप्शन आपके ऑप्शन में भारत और अफगानिस्तान देगा तो आप वहाँ भी मार सकते हैं, उसका राइट आंसर वहाँ भी हो जाएगा डुरंड लाइन का। अगर ऑप्शन नहीं है तो पाकिस्तान के साथ, तो वो भी सही है। आप एक कमेंट में आपको देना है जवाब कि जो अफगानिस्तान के साथ 106 किलोमीटर की जो सीमा लगती है वो भारत के किस राज्य से लगती है, जम्मू कश्मीर से या लद्दाख से? तो वहाँ आप आंसर आप लद्दाख मारिएगा, क्योंकि जम्मू कश्मीर का एरिया छोटा हो गया है और लद्दाख से अब सीमा जो लग रहा है लद्दाख से लग रहा है, ठीक है। यानी अफगानिस्तान का जो किससे लगता है, लद्दाख से लगता है, ना कि जम्मू कश्मीर से। पाकिस्तान की सीमाओं से लगे भारतीय राज्य कौन कौन से हैं? पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान से भारत का कौन कौन सा राज्य सटता है? तो हम लोग एक थोड़ा सा जब शुरुआती तौर में पढ़ रहे थे तो हमने एक ट्रिक लगाया था राजपंगु, तो उसके में रा, राज से राजस्थान, जाज पा से पंजाब, और गा से गुजरात, और का से एक था जम्मू कश्मीर था, ठीक है। तो अब अब क्या हो जाएगा इसका, पाकिस्तान के साथ सीमा में लगे भारत का कौन सा, राजस्थान, पंजाब, गुजरात, और ये अब तो एक और जोड़ देना है, अब कौन सा जोड़ देना है, अब अब लद्दाख भी जोड़ देना है, क्योंकि जम्मू कश्मीर और लद्दाख दोनों पाकिस्तान से सीमा का निर्धारण, सीमा मतलब सटता है, अब दोनों का सटने लगा है, ठीक है। अगर आपसे क्वेश्चन कहीं पूछ दिया जाए तो आप पाँच बोल दीजिएगा, दो तीन राज्य और दो केंद्र शासित प्रदेश, गुजरात, पंजाब, राजस्थान और जम्मू कश्मीर और लद्दाख, एक पांचवा लद्दाख, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अरब सागर में स्थित भारतीय द्वीपों के सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? ये आकार में काफ़ी छोटे हैं, ये का सभी प्रवाल उद्गम के हैं, यहाँ अति शुष्क जलवायु है, ये मुख्य भूमि के विस्तारित क्षेत्र है। देखिए वे आकार में, ये देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि लक्षद्वीप का तो आप जानते हैं, अरब सागर में जो स्थित द्वीप है वो लक्षद्वीप, अब एक एग्जाम्पल ले लीजिए, उसकी किसका उदाहरण है, प्रवाल, प्रवाल भित्ति का उदाहरण है, वो प्रवाल से बना है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, प्रवाल उद्गम के है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। आप थोड़ा सा एक बार हम पाकिस्तान के लिए दिखा देख लीजिए कि देखिए पाकिस्तान तो ये पूरा क्षेत्र में पाकिस्तान है, यहाँ गुजरात, राजस्थान, पंजाब, जम्मू कश्मीर और लद्दाख, देखें पाँच हो गया। अब पहले तो चार ही था क्योंकि जम्मू कश्मीर का हिस्सा हुआ करता था। नेक्स्ट चलते हैं।
भारत का पूर्वोत्तम स्थान निम्नलिखित में से किस राज्य में अवस्थित है? सबसे पूर्व का हिस्सा भारत का किस राज्य में है? मिजोरम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड। तो आप जानते हैं कि सबसे पूर्व का हिस्सा भारत का कौन सा है? अरुणाचल प्रदेश है। अरुणाचल प्रदेश का कौन सा? किबुथू। देख लीजिए एक बार, एक किबुथू एक गुरमाता होता है। देखिए एक किबुथू जो है, यहाँ पर आइए, किबुथू देखिए अरुणाचल प्रदेश का एरिया है, सबसे पूर्वी एरिया, जिसको जो देशांतर इसका है सत्ताईस संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट। और सबसे पश्चिमी एरिया पूछ देगा तो गुरमोत्ता, गुरमोत्ता कहाँ है? गुजरात में है, अड़सठ डिग्री सात मिनट। ठीक है, ये पूर्वी देशांतर, दोनों पूर्वी देशांतर है। ठीक है, चलिए चलिए कौन सा? अरुणाचल प्रदेश, भारत में पूर्वोत्तम स्थान अरुणाचल प्रदेश का। निम्नलिखित प्रमुख भारतीय नगरों में कौन सा एक सबसे अधिक पूर्व की ओर अवस्थित है? सब देखिए कई बार क्वेश्चन जो है ना अक्षांशीय दशांतर पर भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, जो BPSC लेवल और यूपीपीसीएस में कई बार ऐसा देखा गया है ना कि दशांतर पर सबसे पूर्व में कौन सा शहर है, सबसे पश्चिम में, चार गो शहर देके उसका दशांतर के हिसाब से पूछ लेगा क्वेश्चन। तो वैसा ही पर आधारित मैं एक क्वेश्चन दे दिया हूँ ताकि आप लोग इस पर विचार कर सके। ठीक है, तो हैदराबाद, भोपाल, लखनऊ, बंगलोर, इसमें कौन पूरब की ओर स्थित है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा लखनऊ। लखनऊ जो क्या है पूर्व की ओर स्थित है इन सभी राज्यों में, सॉरी इन सभी शहरों में, हम राज्य बोल दिए गलती से। पंद्रह, भारत के किस भाग में बैरन ज्वालामुखी द्वीप स्थित है? अंडमान द्वीप समूह, निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप, इनमें से कोई नहीं। देखिए आप जानते हैं कि बैरन, बैरन जो ज्वालामुखी है वो कहाँ है? वो अंडमान द्वीप समूह में है। ठीक है, निकोबार में नहीं, अंडमान में है। ये दोनों, दोनों ज्वालामुखी अंडमान में ही है। नेक्स्ट चलते हैं बैरन और नरकोंडम। चलिए सोलह में चलते हैं। उन्नीस सौ तिरपन में जब आंध्र प्रदेश राज्य एक अलग राज्य बना था, उसकी राजधानी कहाँ हुआ करता था? गुंटूर, कुर्नूल, नेल्लोर, वरंगल। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कुर्नूल। उस समय राजधानी कुर्नूल था। अब अभी आंध्र प्रदेश की तीन तीन राजधानी है। ठीक है, आप एक बार जाके सर्च करिए कि तीनों राजधानी कौन है, प्रशासनिक राजधानी कौन है, वित्तीय राजधानी कौन है, राज, राज जो होता है एक क्या बोलते हैं उसको, कोर्ट वाला, वो राजधानी अलग है। तो आप एक बार जाके देख लीजिए कि कौन कौन राजधानी, क्योंकि मैं एक बार बता दूंगा आपको सेट नहीं करेगा माथा में जब तक आप खुद नहीं पढ़िएगा। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य में प्रातःकाल में सूरज की किरणें सबसे पहले पड़ती है? तो मेघालय, त्रिपुरा, मेघालय, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश। जो सबसे पूर्व की ओर रहेगा राज्य सबसे पहले सूरज वहाँ आएगा। इसका राइट आंसर तो आप मार ही दिए होंगे कि अरुणाचल प्रदेश होगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। क्षेत्रफल के क्रम में भारत के तीन बड़े राज्य कौन कौन है? क्षेत्रफल के अनुसार से भारत, भारत का तीन सबसे बड़ा बड़ा राज्य कौन कौन सा है? राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान। देखिए सबसे बड़ा राज्य आप जानते हैं राजस्थान, सबसे छोटा राज्य जानते हैं गोवा। तो आप मिला लीजिए कि राजस्थान सबसे बड़ा, उसके बाद मध्य प्रदेश, उसके बाद महाराष्ट्र, फिर उत्तर प्रदेश। चलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक।
चलिए क्वेश्चन उन्नीस, कौन सा राज्य उत्तरी पूर्वी राज्य की सात बहनों का भाग नहीं है? मेघालय, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा। तो आप, आपके लिए ये चैलेंज का क्वेश्चन बन जाता है। जब तक आप मैप नहीं देखिएगा तो चैलेंज लगेगा, लेकिन अब जब मैप अच्छा से अब क्लियर है आपका तो कुछ नहीं है, सिर्फ सिंपल है और कुछ नहीं है, ठीक है। तो इसमें सात बहनों में से इसमें कौन नहीं आता है? तो सिक्किम नहीं आता है। क्यों नहीं आता? मैं देखिए चलता हूँ, लेकिन मैप पर आपको ये देखिए, ये पूर्वोत्तर भारत का मैप मैं रखा हूँ, आप गिन लीजिए, सिक्किम इसमें नहीं होगा फिर भी ये सातों मिल जाएगा। देखिए मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, असम, त्रिपुरा और मेघालय, ये तीन तीन छः एक सात। अब देखिए सात ये हो गया, सिक्किम जो है यहाँ है, ठीक है, ये एरिया में सिक्किम है। तो ये, ये सिक्किम और पश्चिम बंगाल सात बहनों में नहीं आती है, ठीक है, पूर्वोत्तर का हिस्सा है लेकिन सात बहनों में नहीं आता है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, भारत की सबसे अधिक विस्तृत भू भू आकृति वाला प्रदेश कौन सा? उत्तर मैदान, उत्तरी पर्वत, उत्तरीय मैदान, दक्षिण का पठार। तो आप देखे होंगे दक्षिण का जो प्रायद्वीपीय पठार है वो बहुत ज़्यादा एरिया में विकसित है, ठीक है, वो महाराष्ट्र से लेकर कन्याकुमारी तक का नीचे तक का फैला हुआ है, इधर कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, तेलंगाना सब में। तो ये इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? दक्षिण का पठार सबसे ज़्यादा भाग में है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। भारत के किस प्रदेश की सीमाएं तीन देश क्रमशः नेपाल से, भूटान से एवं चीन से मिलती है? तो ये अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, पश्चिम बंगाल, सिक्किम। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अब सिक्किम को जाकर ध्यान से देखिए मैप पर, सिक्किम ऐसा राज्य है जिसकी सीमाएं तीन राज्यों से मिलती है, पहले तीन देश से मिलती है। पहले ऐसा था कि सिक्किम भी था और जम्मू कश्मीर भी हुआ करता था। जम्मू कश्मीर भी तीन देश से मिलता था, चीन से, अफगानिस्तान से और ये पाकिस्तान से। लेकिन जम्मू कश्मीर का जब बंटवारा हो गया, लद्दाख का निर्माण जब हो गया, तो ये चीन से इसका संपर्क टूट गया जम्मू कश्मीर का। अब, अब सिर्फ जम्मू कश्मीर लगता है किससे? अब सिर्फ जम्मू कश्मीर लगता है लद्दाख, सॉरी जम्मू कश्मीर लगता है अब सिर्फ म्यांमार, सॉरी अफगानिस्तान से और ये पाकिस्तान से। तो अब देख लीजिए एक बार मैप पर आप एक बार यहाँ देखिए, यहाँ देखिए सिक्किम है, ये भूटान के आसपास, सिक्किम इधर, नेपाल इधर और चाइना इधर। ये एरिया, ये एरिया देख लीजिए, ये एरिया देख लीजिए आप, ये एरिया, ये सिक्किम है, ये भूटान इधर, इधर नेपाल, ये चाइना। अब लेकिन ये जो अफगानिस्तान वाला एरिया देख लीजिएगा तो सिर्फ चाइना का एरिया जो कहाँ है, अफगानिस्तान और पाकिस्तान से अलग हो जाता है। ये देख लीजिए जम्मू कश्मीर का एरिया देख लीजिए, अफगानिस्तान और पाकिस्तान। और चाइना जो है अब लद्दाख का से सटता है, ना कि पाकिस्तान से। कौन सी महत्वपूर्ण अक्षांश भारत को दो लगभग बराबर भागों में विभाजित करती है? देखिए एक दो भारत में एक महत्वपूर्ण अक्षांश कौन सी है? अक्षांशीय अक्षांश रेखा। आप जानते हैं कि साढ़े तेईस डिग्री भारत से जो गुजरती है उत्तरी ही, वो कर्क रेखा है, वो भारत को कितने दो बराबर भागों में बांटता है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तेईस डिग्री तीस मिनट उत्तरी अक्षांश, ठीक है।
जो जिसको हम कर्क रेखा बोलते हैं, और जीरो डिग्री को हम विषुवत रेखा बोलते हैं, ठीक है। और तेईस डिग्री तीस मिनट को दक्षिणी को मकर रेखा बोलते हैं। तो ये तो मकर रेखा सब भारत से गुजरती नहीं है, जीरो डिग्री तो भारत से गुजरती नहीं है, ये गुजरती है लेकिन ये मध्य बराबर तीस डिग्री तीस मिनट उत्तर गुजरती है, लेकिन ये भारत को दो बराबर भाग में नहीं काटते, बराबर भाग में काटने का काम साढ़े तेईस डिग्री उत्तर का है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। आप देख लीजिए, देख सकते हैं ये कर्क रेखा का, ये कर्क रेखा वाला ये नहीं है, कर्क रेखा वाला मैं आपको दिखा सकता हूँ कि दो उत्तर में कैसे काटता है भारत को, ठीक है, दो भाग में, बराबर भाग में। देखिए अब देख लीजिए कि भारत को ये जो कर्क रेखा है, आप कर्क रेखा को ध्यान से देख लीजिए एक बार, देखिए दो बराबर लगभग बराबर भाग में बांटा हुआ है कि नहीं भारत को, ठीक है। अब कर्क रेखा को जब भी रटने का कोशिश करिए तो पूरब से पश्चिम या पश्चिम से पूरब सीरियल बाय रटने का कोशिश करिएगा, ठीक है। सूत्र आप भले टिक लगा देते हैं कि मित्र पर गमछा झाड़ वगैरह सब कुछ ट्रिक है आपके पास, लेकिन जब पूरा पश्चिम से क्वेश्चन आएगा तो आप कहीं हड़बड़ा जाइएगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। भारत का सुदूर पश्चिमी बिंदु का पश्चिमी पश्चिम का बिंदु कौन है? मतलब सबसे पश्चिम का बिंदु कौन है? साढ़े तेईस डिग्री सात मिनट पश्चिमी गुजरात में, अड़सठ डिग्री सात मिनट पश्चिमी राजस्थान में, अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्व गुजरात में, अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्व राजस्थान में। देखिए जो भी देशांतर भारत का है वो अड़सठ डिग्री सात मिनट मिनट पूर्व से लेके संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी तक में ही है। ये पूर्व जो है ये गुजरात से लेके अरुणाचल प्रदेश तक का हिस्सा है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा। इसका उस बिंदु पर पर्टिकुलर जगह पूछ देगा तो गोरमत्ता, गोरमाता एक जगह का नाम है गुजरात का, वहीं अड़सठ डिग्री सात मिनट का है, ठीक है। देख लीजिए ये एक बात, ये गोरमत्ता एरिया अड़सठ डिग्री सात मिनट गुजरात का ये सबसे पश्चिमी भाग। आइए, अरावली एवं विंध्य श्रृंखलाओं के मध्य कौन सा पठार स्थित है? मलबा का पठार, छोटा नागपुर का पठार, दक्कन का पठार, प्रायद्वीपीय पठार। तो आप पढ़े होंगे कि अरावली और विंध्य पहाड़ी, देखिए ये अरावली और विंध्य पहाड़ी का क्षेत्र लगभग यहाँ का आसपास का क्षेत्र है। तो यहाँ कौन सा पहाड़ है? तो ये मालवा का पहाड़ है वहाँ, ठीक है, मालवा का पठार है। नेक्स्ट चलते हैं। दमन राजधानी किसकी है? अंडमान की, दादरा नगर एवं हवेली एवं दादरा नगर हवेली एवं दमन द्वीप की, लक्षद्वीप की, अरुणाचल प्रदेश की। देखिए दमन राजधानी कहाँ की है? दादरा नगर हवेली एवं जब दमन द्वीप का जब मर्ज हुआ, विलय हो गया, तो उसकी कॉमन राजधानी कहाँ बना दिया गया? दमन को बनाया, ठीक गया। तो आप इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? दमन। और लक्षद्वीप की राजधानी करावती, अंडमान के पोर्ट ब्लेयर, और अरुणाचल प्रदेश के तो आप ईटानगर जानते ही हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अब आपको कमेंट में बताना है कि भारत में कितने केंद्र शासित प्रदेश है, ठीक है, क्योंकि मैं इसके पिछले पिछले वाला वीडियो में बताया हूँ।
निम्नलिखित राज्यों में किसकी तटरेखा सर्वाधिक है? तटरेखा मतलब उसका तट के लंबाई के सबसे ज़्यादा किसके? गुजरात के, महाराष्ट्र के, केरल के, तमिलनाडु के। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? गुजरात के। गुजरात का तटरेखा इसलिए लंबा हो जाता है कि देख लीजिए इसके ये जो घूम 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 जो गया है ना, इसलिए इसका तटरेखा लंबा हो जाता है, ठीक है। देखिए अगर ये इसको लंबा कर दिया जाए तो अच्छा खासा लंबा हो जाएगा, लंबाई इसकी वृद्धि हो जाएगी, इसलिए सबसे ज़्यादा तटरेखा इसी का लंबा है। आइए, उत्तर भारत में उप हिमालय क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान को क्या कहा जाता है? तराई, दून, खादर, भांगर। देखिए तराई किसको कहते हैं? तराई एक दलदली भूमि है, ठीक है। और दून जो है वो एक पट्टी की तरह होता है, ठीक है, जैसे देहरादून वगैरह है। खांदर, खादर क्या है? नई जलोढ़ मिट्टी है, और भांबर जो है पुरानी जलोढ़ मिट्टी होती है। तो देखिए जो उत्तर भारत के उप हिमालय के क्षेत्र के सहारे जो फैला हुआ समतल मैदान है वो नई नहीं है, वो पुरानी भूमि है, जो कि गंगा का मैदान, गंगा जो निर्माण किया, गंगा, सतलज और ये सिंधु सिंधु नदी, ये सब जो निर्माण किया, ये पुरानी, इतना बहुत पुराना वो मिट्टी बन गया। तो ये भा भावर का मैदान है, ठीक है। चलिए आइए, कोरी निवेशिका, कोरी क्रिक जिस किस पर स्थित है? कच्छ की खाड़ी में, खंबात की खाड़ी में, कच्छ का लिटिल रन और कच्छ का रन में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये फैक्ट है, रट लीजिए, कच्छ का लिटिल रन में यह स्थित है कोरी निवेशिका, ठीक है, कोरी क्रिक। कर्क रेखा निम्नलिखित किन किन राज्यों से गुजरती है? गुजरात, झारखंड, असम, मिजोरम। मैंने कितना बार क्वेश्चन में कर्क रेखा का जिक्र किया है, तो ये असम से नहीं गुजरती है, बाकी तीनों से गुजरती है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? गुजरात, झारखंड और मिजोरम। एक, दो, चार। भारत का लगभग तीस परसेंट क्षेत्र तीन राज्यों में समाहित है। ये तीन राज्य कौन है? कहने का मतलब है भारत के जो जितना भी क्षेत्रफल है उसका तीस परसेंट हिस्सा तीन ही राज्य के पास है। तो उसमें कौन कौन तीन राज्य आता है? तो तीन, सिंपल सा क्वेश्चन हो गया कि तीन जो बड़े बड़े राज्य होंगे वही एरिया घेरे होंगे। तो सबसे बड़े बड़े राज्य कौन कौन है? राजस्थान, मध्य प्रदेश और ये महाराष्ट्र, तीन हो जाएगा। तो राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर इसका। एक बार देख लीजिए, कर्क रेखा पर आया था तो कर्क रेखा। देखिए पश्चिमी घाट क्या है? पर्वत है, पठारों का ढलान है, पठार है, पहाड़ी है। तो पश्चिमी घाट आप जानते होंगे कि जो तटीय मैदान है, जो पश्चिमी का तटीय मैदान के आसपास जो सटा हुआ क्षेत्र है, पहाड़ी पठारों का ये ढलान है, ठीक है। दक्कन के पठार के नाम सुने होंगे, जिसको दक्षिण का पठार बोलते हैं, उसका ढलानी क्षेत्र को पश्चिमी घाट है। तो आंध्र प्रदेश का गठन कब हुआ था? देखिए राज्यों का पुनर्गठन हो रहा था तब सबसे पहले जो राज्य का गठन हुआ था वो आंध्र प्रदेश का हुआ। कब हुआ था? उन्नीस सौ पचास, तिरपन, छप्पन, इकसठ। देखिए ये उन्नीस सौ तिरपन में ही गठन इसका हो गया था, हालांकि बिल जो पास हुआ था उन्नीस सौ छप्पन में आया था, ठीक है। इसके बारे में चर्चा पॉलिटी में क्लास में पूरा डिटेल से किया जाएगा। शिव समुद्रम किस नदी द्वारा बनाया गया द्वीप है? गंगा, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी। तो शिव समुद्रम किस किसके द्वारा बनाया गया है? यह कावेरी नदी के द्वारा बनाया गया एक द्वीप है। ये बनाया गया, ठीक है, कृत्रिम द्वीप है ये, हाल फिलहाल बना है, ठीक है। नेक्स्ट चलिए, भारतीय समय मानक का याम्योत्तर नहीं गुजरती है। देखिए भारतीय समय जो साढ़े बेरासी डिग्री है जो वो किस राज्य से नहीं गुजरती है? आंध्र प्रदेश से, छत्तीसगढ़ से, महाराष्ट्र से, उत्तर प्रदेश से। तो आप याद कर लीजिए कि भारत का जो याम्योत्तर है साढ़े बेरासी डिग्री पूर्व दिशांतर जिसको आप लोग बोलते हैं, वो भारत के कुल पाँच राज्यों से गुजरती है। आप उपक्रम से याद कर लीजिए, इसको देख लीजिए एक बार। पहला यूपी, ऊपर से आइए जो बराबर यूपी, फिर एमपी, फिर या छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश, ठीक है। किससे किससे गुजरती है? यूपी, एमपी, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश, ठीक है। ये ऊपर से नीचे का क्रम है, उत्तर से दक्षिण का क्रम है। कई बार क्रम से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए मैं क्रम से सजा दिया हूँ, ठीक है। चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा, किससे नहीं गुजरती है? तो महाराष्ट्र से नहीं गुजरती है। निम्नलिखित में कौन सा केंद्र शासित प्रदेश नहीं है? गोवा, लक्षद्वीप, दादर नगर हवेली, चंडीगढ़। देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सिंपल सा क्वेश्चन, गोवा। मणिपुर का अधिकांश धरातल क्या है? मैदानी, पठारी, दलदली, पर्वतीय। तो इसका मणिपुर आप देखते हैं पर्वतीय क्षेत्र। नेक्स्ट चलते हैं, सिंपल क्वेश्चन में समय देने से कोई फायदा नहीं। तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के तट का नाम क्या? देखिए तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश का तट यानी पूर्वी तट का बात कर रहा है, तो कोरोमंडल तट, मलाबार तट, उड़ीसा सरकार तट, कोंकण तट। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कोरोमंडल तट, क्योंकि जो तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश का तट है वो कोरोमंडल है, और उत्तरी सरकार जो आंध्र प्रदेश से ऊपर का जो क्षेत्र और ये उड़ीसा में चल जाता है उसको हम क्या कहते हैं? उत्तरी सरकार बोलते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। और कोंकण किसे बोलते हैं? वो सब मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ। कोंकण दमन से लेकर गोवा तक कोंकण, कन्नड़ कहाँ से? गो, गोवा से लेकर मंगलूर तक कन्नड़, मंगलूर से कन्याकुमारी तक मलाबार। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। भारतीय प्रमुखता एक उष्णकटिबंधीय देश कहलाता है। भारतीय प्रमुखता एक उष्णकटिबंधीय देश कहलाता है। निम्नलिखित में क्या कारण जो क्या कारण है? अक्षांशीय विस्तार के कारण, देशांतरीय विस्तार के कारण, क्षेत्रीय आकार, उष्णकटिबंधीय मानसून जलवायु। तो देखिए उस उष्णकटिबंधीय देश इसलिए कहलाता है क्योंकि अक्षांशीय विस्तार है। भारत जो है उत्तर आठ डिग्री चार मिनट से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट तक उत्तर में स्थित है, वहाँ उष्ण का ये एरिया क्षेत्र है जहाँ गर्मी ज़्यादा पड़ता है, वो क्षेत्र में आता है, इसलिए उष्णकटिबंधीय देश कहलाता है, ठीक है। भारत वर्ष आकार में, भारत वर्ष आकार में विश्व का कितना सबसे बड़ा देश है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पचपन, छठा, सतवां, इसमें क्या सतवां राइट आंसर हो जाएगा। भारत के लिए समुद्र मार्ग की मार्ग की खोज का श्रेय किसे जाता है? फ्रांसीसियों को, डचों को, पुर्तगालियों का, अंग्रेजों को। तो जानते हैं क्या चौदह सौ अंठानवे में किसने खोजा था? वास्को डी गामा, कालीकट। याद करिए थोड़ा बहुत, पुर्तगाल से आया था ये, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं।
पूर्वी तटीय मैदान का अन्य नाम क्या है? पूर्वी तटीय मैदान आप याद कर लीजिए, कोकण तट, मलाबार तट, कोरोमंडल तट, गुजरात का मैदान। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पूर्वी तटीय में पूर्व का बात कर रहा है कोरोमंडल तट। अब इधर का पश्चिम तट का बात करता तो आप भले कोकण तट मारते, मलाबार तट मारते और कन्नड़ तट मारते, जोड़ घटाव करके कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है। भारत में भौगोलिक मानचित्र कौन तैयार करता है? भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण, भारतीय भौगोलिक सर्वेक्षण, रक्षा मंत्रालय, भारतीय सर्वेक्षण विभाग। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? भारत का जो भौगोलिक मानचित्र है वो तैयार करने का काम भारतीय सर्वेक्षण विभाग है। जब आप कभी नया मानचित्र जारी होता है तो आप देखिए भारतीय सर्वेक्षण विभाग उसमें लिखा रहेगा, ठीक है। नहीं चलती। झारखंड किस गोलार्ध में स्थित है? देखिए भाई, जहाँ इंडिया जिस गोलार्ध में रहेगा झारखंड भी उसी गोलार्ध में रहेगा, तो ये उत्तरी गोलार्ध में है। निम्नलिखित में सम्मिलित कीजिए। कोयली, कोयली जो है गुजरात में है, नागपट्टिनम आंध्र प्रदेश में, नुमालीगढ़ असम में, मनाली तमिलनाडु में। तो इसमें कौन सा सम्मिलित नहीं है? तो इसमें नागपट्टिनम जो है आंध्र प्रदेश में सम्मिलित नहीं है, राइट आंसर हो सी बी हो जाएगा। बाकी कोयली गुजरात में ये, नुमालीगढ़ असम में है और मनाली जो है तमिलनाडु। नुमालीगढ़ जो है थी के लिए प्रसिद्ध है, ये क्या बोलते हैं, पेट्रोलियम के लिए प्रसिद्ध है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। झारखंड दो दो बार हो गया ये, चलिए ठीक है, सेम क्वेश्चन था। निम्नलिखित में कौन सा, कौन भारत में ज्वालामुखी द्वीप है? ज्वालामुखी द्वीप कौन है? देखिए little Andaman, little Nicobar, great Nicobar, Barren द्वीप। ये कौन सा द्वीप जो है ज्वालामुखी द्वीप है? तो बैरन द्वीप और नारकोंडम द्वीप। भारत में दो ज्वालामुखी द्वीप कौन कौन सा है? बैरन द्वीप और नारकोंडम द्वीप। नेक्स्ट चलते हैं। भारतीय मुख्य भूभाग में कितने महासागर मिलते हैं? जो भारत का मुख्य भूभाग है उसमें कितने महासागर? आप जानते हैं कि महासागर तो सिर्फ एक ही हिंद महासागर से भारत का भूभाग टच करता है, बाकी किसी से तो टच करता नहीं है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक हो जाएगा। आइए, निम्नलिखित में कौन एक भारत का प्रबाल द्वीप समूह है? अंडमान निकोबार, मनिका, लक्षद्वीप। तो प्रबाल से बना हुआ कौन सा है? लक्षद्वीप। नेक्स्ट आंसर चलते हैं, नेक्स्ट चलते हैं। भारत के राज्यों का निम्नलिखित में कौन एक युग्म सबसे पूर्वी और सबसे पश्चिमी राज्य को इंगित करता है? यानी भारत का कौन सा राज्य सबसे पूर्व में है और सबसे कौन सा राज्य सबसे पश्चिम में है? तो आइए, सबसे पूर्व का राज्य जानते हैं कि अरुणाचल प्रदेश और सबसे पश्चिम का राज्य गुजरात। और क्षेत्र पूछ देगा तो सबसे पूर्व का क्षेत्र किबुथू और सबसे पश्चिम का क्षेत्र गुरमत्ता। नेक्स्ट चलते हैं। भारत के पश्चिमी तट की उत्तरी भाग माना जाता है कर्नाटक, मालाबार तट, कोंकण तट, कोरोमंडल तट। पश्चिमी तट का सबसे उत्तरी भाग, आप देखिए, आप कोंकण तट पढ़े हैं, ये पश्चिमी तट का सबसे ऊपरी भाग कौन है? कोंकण है, जो कि दमन से लेकर कहाँ तक फैला हुआ है? आप देख लीजिए, एक, एक बार देख लीजिए आप, ये जो यहाँ है दमन से लेकर ये गोवा तक फैला हुआ है। फिर गोवा से लेकर जो कन्नड़ तट है, कन्नड़ तट है मंगलूर तक फैला हुआ है। मंगलूर से लेकर कन्याकुमारी तक मलाबार तट फैला हुआ है। तो सबसे उत्तरी का तट पूछ देगा तो कौन सा हो जाएगा? आपका कोंकण तट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? असम का सीमा बांग्लादेश के, बांग्लादेश तथा भूटान में लगी हुई है। पश्चिम बंगाल की सीमा भूटान एवं नेपाल से लगी हुई है और मिजोरम की सीमा बांग्लादेश एवं म्यांमार से जुड़ी हुई है। तो इसमें राइट आंसर कौन कौन सा इसमें सही है? तो देखिए असम का सीमा जो है बांग्लादेश से भी लगता है और भूटान से भी लगता है, बिल्कुल सही है। आप एक बार देख लीजिए, देखिए असम, असम का जो ये क्षेत्र है जो त्रिभुज जैसा बना हुआ है, ये देखिए असम का क्षेत्र पश्चिम बंगाल से भी लग रही है और यहाँ भूटान से भी लग रही है। और बांग्लादेश का सीमा ये देखिए पश्चिम, पश्चिम बंगाल का सीमा ये बांग्लादेश से भी लगती है और ये यहाँ पर देख लीजिए पश्चिम बंगाल का सीमा नेपाल से भी लगी हुई है। देखिए नेपाल से भी इसलिए लगी है, उनके यहाँ दार्जिलिंग का क्षेत्र जो है नेपाल से कहीं ना कहीं सट जाता है, ठीक है। आ जाइए, और मिजोरम की सीमा बांग्लादेश तथा म्यांमार से मिली हुई है, तो मिजोरम का भी सीमा आप एक बार देख लीजिए। ये देखिए ये क्षेत्र जो आपका मिजोरम है, ये देखिए इधर बांग्लादेश और इधर म्यांमार, तो इधर ये तीनों सही है, यानी एक दो तीन कथन सही है। नेक्स्ट चलते हैं, निम्नलिखित राज्यों पर विचार कीजिए, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, उत्तराखंड, तमिलनाडु। उपयुक्त राज्यों में से कौन सा क्रमशः बृहत्तम एवं लघुत्तम है भौगोलिक क्षेत्र के आधार पर? देखिए सबसे बृहत्तम इसमें कौन सा हो जाएगा, आप एक बार देख लीजिए। सबसे बड़ा पूछ रहा है और सबसे छोटा पूछ रहा है, तो आप सबसे बड़ा में तो पहले जानते हो कि राजस्थान पहले आता है, उसके बाद मध्य प्रदेश आता है, फिर महाराष्ट्र, फिर उत्तर प्रदेश, फिर आपका आंध्र प्रदेश। चलिए आंध्र प्रदेश खोज लेते हैं, तो ये आंध्र प्रदेश तीन नंबर का आ गया, यानी सबसे बड़ा कौन सा हो जाएगा, आंध्र प्रदेश तीन नंबर। और सबसे छोटा इसमें कौन सा हो जाएगा, तो इसके अनुसार से आपका उत्तराखंड सबसे छोटा हो जाएगा। देख लीजिए क्योंकि उत्तराखंड का जो क्षेत्रफल है बहुत कम है, आप एक बार मैप में भी देख सकते हैं। देखिए उत्तराखंड, ये क्षेत्र उत्तराखंड है, कितना छोटा दिख रहा है आपको, ये छत्तीसगढ़ का क्षेत्र है, तो ठीक, ये उत्तराखंड सबसे इसमें छोटा, ऑप्शन के अनुसार ये उत्तराखंड यहाँ सबसे छोटा है, ठीक है। चलिए सबसे बड़ा यहाँ हो जाएगा अब आंध्र प्रदेश, सबसे छोटा उत्तराखंड, यानी तीन और चार, राइट आंसर हो जाएगा एक। चलिए कोरोमंडल समुद्री तट किस राज्य में अवस्थित है? केरल, महाराष्ट्र और तमिलनाडु, गुजरात। तो कोरोमंडल तट आप जानते हैं पूर्वी क्षेत्र का हिस्सा तमिलनाडु। संरच संरचनात्मक रूप से मेघालय क्षेत्र किसका भाग है? शिवालिका पर्वतमाला, दक्कन का पठार, बृहत हिमालय, अरावली पर्वतमाला। देखिए संरचनात्मक रूप से ये दक्कन का पठार का भाग हुआ करता था, वो दक्कन का पठार कहीं ना कहीं खिसक खिसक कर ये पूर्वोत्तर का हिस्सा बना दिया, ठीक है। तो ये गारो खासी जयंतिया जो है ये दक्कन का पठार का ही हिस्सा तो हुआ करता था पहले, तो ये राइट आंसर दक्कन का पठार हो जाएगा। मरुस्थल, उर्वर मैदान और, और मध्यम रूप से वन आच्छादित पर्वत भारत के निम्नलिखित क्षेत्रों में से किस एक की ताक्षणिक विशेषताएं हैं? मरुस्थल भी होना चाहिए, उर्वर मैदान भी होना चाहिए, मध्यम रूप से वन आच्छादित मतलब थोड़ा बहुत वन भी होना चाहिए। ये किसका बा, बात कर रहा है? अरब सागर के साथ साथ दक्षिण पश्चिम सीमा, कोरोमंडल तट, उत्तरी पूर्वी सीमांत क्षेत्र, उत्तरी पूर्वी पश्चिम, उत्तर पश्चिम भारत। तो उत्तर पश्चिम भारत का मतलब राजस्थान का क्षेत्र के आसपास कहीं ना कहीं चर्चा कर रहा है। देख लीजिए उत्तर भी कह रहा है और पश्चिम भारत, ये कहीं ना कहीं इसका चर्चा कर रहा है, यानी यही क्षेत्र के बारे में थोड़ा बहुत मरुस्थल भी होगा। और मरुस्थल भी और उर्वर मैदान, उर्वर मैदान भी है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। भारत किस गोलार्ध में स्थित है? उत्तरी पूर्वी, दक्षिण पूर्वी, उत्तरी पश्चिमी, उत्तर दक्षिणी। तो देखिए भारत जानते हैं कि उत्तर और पूर्वी दो गोलार्ध में, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर और पूर्वी। उत्तरी कहीं ना कहीं ग्लोब में जाकर आप देख लीजिए, उत्तर और पूर्वी में भारत है। निम्नलिखित में वह कौन सा राज्य है जिसकी सीमा मिजोरम से नहीं लगी है? मिजोरम, अब ध्यान से एक बार मिजोरम, अब मैं एक बार तो मैं ध्यान से बोलता हूँ कि आप एक बार ये सातों का, का देख लीजिए कि किसका पोजीशन कहाँ है। तो आप नीचे से रटना शुरू करिए, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, डायरेक्ट ऐसे मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, फिर त्रिपुरा, मेघालय, असम, बस ऐसे रटना है। तो ठीक है, देखिए मिजोरम से कौन कौन सा सटता है पहले ये देख लीजिए। त्रिपुरा यहाँ सट रहा है, मणिपुर सट रहा है और ये असम सट रहा है, ठीक है। नागालैंड और मेघालय नहीं सट रहा है। तो आप देख लीजिए यहाँ कौन सा ऑप्शन में है, निम्नलिखित में कौन सा राज्य मिजोरम से नहीं सटे? नागालैंड, म्यांमार, असम, त्रिपुरा। तो यहाँ क्या हो जाएगा? नागालैंड में, क्योंकि म्यांमार भी सट रहा है। क्यों देख लीजिए आप, मिजोरम से म्यांमार कहीं ना कहीं सट रहा है। देख लीजिए आप, मिजोरम यहाँ है, म्यांमार का क्षेत्र ये, ये पूरा क्षेत्र म्यांमार का है, तो ये सट जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा नागालैंड। नेक्स्ट चलते हैं। निम्नलिखित में वह क्षेत्र कौन है जिसकी सीमा अरुणाचल प्रदेश से नहीं लगती है? असम, नागालैंड, भूटान, मणिपुर। देख लीजिए तो आप इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? मणिपुर, क्योंकि मणिपुर का सीमा नहीं लगती है। देख लीजिए अरुणाचल प्रदेश यहाँ, मणिपुर यहाँ, कोई एंगल से सट रहा है, नहीं सट रहा है। नागालैंड सट रहा है अरुणाचल प्रदेश से, असम सट रहा है, और ये इधर म्यांमार भी सट जाएगा, ये इधर चाइना भी सट जाएगा, लेकिन वो नहीं सटेगा, मणिपुर नहीं सट रहा है। कौन सा कौन सा राज्य उत्तरी पूर्वी राज्य की सात बहनों का भाग नहीं है? फिर सात बहनों का बात आ गया है तो आप देख लीजिए मेघालय, पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा। देख लीजिए यहाँ पर पश्चिम बंगाल सात बहनों का भाग नहीं है और आप सिक्किम भी सात बहनों का भाग नहीं है, बाकी पूर्वोत्तर राज्य है लेकिन सात बहनों का भाग नहीं है। नेक्स्ट चलते हैं। निम्न में से कौन सी मिलान सही नहीं है? दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल, माउंट आबू राजस्थान, कड़ई कनाल तमिलनाडु, शिमला उत्तर प्रदेश। देख लीजिए अब दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल में ही है, माउंट आबू राजस्थान में ही है, कड़ई कनाल तमिलनाडु में, शिमला कहाँ है? हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला यानी हिमाचल प्रदेश में है। नेक्स्ट चलिए, मन्नार की खाड़ी किसके तट के साथ अवस्थित है? मन्नार की खाड़ी तमिलनाडु तट, केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश। तो देखिए मन्नार की खाड़ी जो है भारत और श्रीलंका के आसपास का क्षेत्र है, तो तमिलनाडु से ये सटता है, ठीक है। इसी के साथ आज का जो वीडियो है समाप्त हुआ और ये इंट्रोडक्शन भारत indian geography का इंट्रोडक्शन का पार्ट जो है अब समाप्त हुआ। अब जो भी इसके बाद जो geography का चैप्टर आएगा वो कहीं ना कहीं कोई अलग टॉपिक आएगा, अलग चैप्टर आएगा, जैसे पहाड़, नदियाँ, पर्वत, जो भी चैप्टर है जैसे वन्यजीव अभ्यारण्य वगैरह सब धीरे धीरे करके एक एक करके अब बढ़ेगा, ठीक है।
अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप इसको लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों में शेयर करिए। देखिए indian geography का महत्व कहीं ना कहीं हर एग्जाम में है, ठीक है। तो इसका आप महत्व को समझिए और क्वेश्चन का लेवल का पर आप कमेंट करिए कि क्वेश्चन का लेवल क्या मॉडरेट है थोड़ा सा, कि हाई लेवल का है, कि पूरा के पूरा एकदम सरल है। आप एक बार कमेंट जरूर करके बताइएगा, जिससे कि हमें थोड़ा सा मोटिवेट मिलेगा और हमें ये आइडिया मिल जाएगा कि आपको कैसा लगता है। लेकिन मेरे अनुसार से ये क्वेश्चन परफेक्ट है। आप हर एग्जाम में यही क्वेश्चन का लेवल रहता है इंट्रोडक्शन पार्ट से, जो क्वेश्चन है यही है, ठीक है। और इसके अलावा और क्या दे सकते हैं, बाकी आगे का जो टॉपिक रहेगा उसमें हम चर्चा करेंगे। धन्यवाद।